में अमरूद का पेड़ जरूर लगाना चाहिए अगर आपके पास थोड़ी सी भी जगह है तो अमरूद का पेड़ लगाएं उस पेड़ के तीन पत्ते हर रोज सुबह खाली पेड़ खाएं बिना ब्रश किये आपको उसे खाना है अगर आप ब्रश करके खाएंगे तो वो आपको फायदा नहीं करेंगी क्योंकि जब आप ब्रश करते हैं तो जो आपके बासी मू की लार है उसे आप बाहर निकाल देती हैं ये बासी मू की लार हमारे लिए अमरित है अगर आपके आँखों के नीचे काले घेरे हैं तो बासी मू की लार को आँखों के नीचे लगाते रहें इससे आपके काले घेरे बिल्कुल खतम हो जाएंगे अगर आपके चहरे के उपर पिंपल्स हैं तो आप बासी मू की लार लगाएं इससे आपके चेहरे के pimples गायब हो जाएंगे आपके शरीर पर कहीं भी दाद, खाज या खुजली है, जलन हो रही है तो आप अपने बासी मू की लार, यानि कि जब आप सुबह उठते हैं तो उठते ही अपनी लार को अपने उस घाव पर लगाएं आप देखेंगे चुटकियों में आपका घाव सही हो जाएगा तो इस लार के इतने फायदे हैं, इसी लिए सुबह उठते ही बिना ब्रश किये आपको तीन अमरूद के पत्ते हर रोज खाने हैं अगर आप ऐसा करेंगे तो इससे जो आपको फायदे होंगे आप हैरान हो जाएंगे क्योंकि अमरूद के पत्तों में विटामिन सी भरपूर मातरा में है यह विटामिन सी हमारी एम्म्यूनिटी को भढ़ाता है हमारी रोग प्रतिरोदक शम्ता को इंक्रीज करता है अमरूद के पत्तों में एंटी ऑक्सिडंट गुन हैं जो हमें कैंसर से बचाते हैं इसके अंदर एंटी बैक्टीरियल गुन हैं जो हमें बैक्टीरिया से बचाते हैं ये anti-inflammatory है जो हमें दाद खाच खुजली से बचाता है धेरों गुन है इसके चलिए विस्तार से जानते हैं अगर आप खाली पेट अमरूद के पत्ते खाते रहेंगे तो इससे आपको कौन-कौन से फायदे मिलने वाले हैं पहला फायदा है डेंगू बुखार में अगर किसी को भी डेंगू का बुखार हो जाए तो कहीं जाने के ज़रूरत नहीं है आपको बस अमरूद के पत्ते खाली पेट खाने हैं डेंगू के सेल्स इतनी तेजी से बढ़ते हैं इतनी तेजी से तो आपके सेल्स कीवी भी ड़ अमरूद के पत्तियों का आप काड़ा बना कर बीजिए डेंगू के केस में अमरूद की पत्तियों का काड़ा कैसे बनाना है अमरूद की 10 से 15 पत्तियां लेकर उसमें 2 गिलास पानी के डालिए उसे अच्छे से उबालिए जब तक की पानी एक गिलास ना रह जाए अब इस प इंगू की बिमारी कुछी दिनों में खतम हो जाएगी डाइबिटीज में अमरूद के पत्ते रामबान है आज कल डाइबिटीज से हर एक इनसान परेशान है हर दूसरे गर में डाइबिटीज का पेशन्ट है और डाइबिटीज की जो सबसे बुरी बात है वो है कि इनसान को दवाई खाने ही पड़ती है क्यों खाने ही पड़ती है क्योंकि हमें डाक्टर डरा देते हैं डाक्टर कहते हैं अगर दवाई नहीं खाओगे तो मर जाओगे इस डर में हम खाते हैं दवाई और ये दवाई हमें एक लट लग जाती है, इस दवाई के बिना हमारा diabetes कंट्रोल होता ही नहीं है लेकिन diabetes क्या है, शुगर का level ही तो है, शुगर का level कंट्रोल में रहना ये natural है जब आप अपने pancreas को संभाल कर नहीं रखते, pancreas के अंदर insulin production होती है जब ये insulin production कम हो जाती है, तो diabetes हो जाती है अपने insulin की production को बढ़ा भी सकते हैं, natural तरीके से बढ़ा सकते हैं अमरूद के जरीए अगर आप खाली पेट अमरूद के पत्ते खाते रहेंगे, तो इससे आपका pancreas मजबूत होता जाएगा और अपने आपसे insulin produce होता जाएगा, तो आपको बाहर से दवाई लेने की जरूरत बिलकुल नहीं पड़ेगी बस मेरी आपसे एक request है कि आपको आयरवेज से जुड़े रहना है क्योंकि आयरवेज में हर बिमारी का इलाज जड़ से खतम करने के बारे में बताया जाता है आज के विज्ञान जैसा नहीं कि हर बिमारी को सिर्फ क्योर किया जाता है